सभी को नमस्कार। मैं प्रोफेसर जवाहरलाल, सर्वदर्शन विभाग, दर्शन संकाय श्री लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय, नई दिल्ली से। SANSKRIT SAHITYA का आलोचनात्मक विश्लेषण। सभी को नमस्कार। हम सभी जानते हैं वेद विश्व के सभी धर्मों की आधारशिला है। वेदो अखिलो धर्म मूलम, मनु का यह वचन अत्यंत प्रसिद्ध है। वेद ही आर्य धर्म संस्कृति की आधारशिला है। यही कारण है कि भारतीय संस्कृति एवं सभ्यता की दृष्टि से या संस्कृत वांग्मय के अध्ययन की दृष्टि से वेदों का मूर्धन्य स्थान है। भारतीय संस्कृति और सभ्यता का भव्य प्रसाद भी वेदों पर ही अधिष्ठित है। वेद के अध्ययन के बिना भारतीय संस्कृति को समझना, भारतीय संस्कृति को जान पाना अत्यंत दुर्गम है। भारतीय मनीषा ने अत्यंत तपश्चर्या के बाद, विलक्षण साधना के बाद इस वैदिक ज्ञान को प्राप्त किया। इसलिए अनेक दृष्टि से भारतीय जीवन के लिए वैदिक साहित्य का, वेदों का महत्व विद्यमान है। वेद आचार का भी मूल है। सनातन परंपरा में विद्यमान आचार विचार, रहन सहन, धर्म कर्म के विधिवत ज्ञान के लिए वेदों का अध्ययन बहुत जरूरी है। वेदों के अध्ययन के बिना न केवल गृहस्थ जीवन का अपितु चारों आश्रमों का दिनचर्या, क्रियाकलापों का ज्ञान हमें नहीं हो सकता। वेद भारतीय परंपरा का दिव्य नेत्र है। तत्वज्ञान के रहस्यों को जानने का उत्तम स्रोत है। वैदिक कर्मानुष्ठान स्वर्ग का साधन है।
इसलिए वैदिक यज्ञ आदि कर्मों का अनुष्ठान करना चाहिए। अभक्ष्य भक्षण आदि अनीति कर्म नरक के साधन है, इसलिए उनका परित्याग करना चाहिए, उनका अनुष्ठान नहीं करना चाहिए। इस प्रकार के विषयों का ज्ञान भी हमें वेदों से ही प्राप्त होता है। इसलिए इस अलौकिक ज्ञान के साधन और ज्ञान के विषय को जानने का एकमात्र साधन वेद ही है। साथ ही भारतीय संस्कृति और सभ्यता के ज्ञान का भी साधन वेद ही है। महाभाष्यकार पतंजलि ने अत्यंत स्पष्ट शब्दों में उल्लेख किया है कि वेद का अध्ययन षडंगों के साथ, अर्थात शिक्षा, कल्प, निरुक्त, छंद, व्याकरण, ज्योतिष आदि के साथ करना चाहिए। इनके अध्ययन के बिना वेद का अध्ययन मानो अपूर्ण है। ब्राह्मणेन निष्कारणम धर्मः षडंगो वेदो अध्येयः ज्ञेयश्च। मुनि मनु के अनुसार जो द्विज हैं उनके लिए वेदों का अध्ययन अत्यंत आवश्यक बताया है। जो द्विज वेदों का अध्ययन नहीं करते तथा अन्य विषयों में, अन्य क्रियाकलापों में परिश्रम करते रहते हैं, अन्य व्यापारों में लगे रहते हैं, वे अपने कुल के साथ शीघ्र ही शूद्रत्व को प्राप्त होते हैं। यो अनधीत्य द्विजो वेदाम अन्यत्र कुरुते श्रमम सजीवन्यव शूद्रत्वम आसु गच्छति सान्वय। तात्पर्य है कि अन्यान्य विषयों में परिश्रम करने अथवा अन्यान्य विषयों का अध्ययन करने की अपेक्षा वेदों के अध्ययन और अनुशीलन को महत्व देना चाहिए, जिससे भारतीय संस्कृति और सभ्यता के विशुद्ध स्वरूप का परिचय भी हो सके तथा भारत जैसे महान राष्ट्र की रक्षा और महत्ता को बनाए रखने का उत्तरदायित्व तो भी हम सभी भारतीयों पर ही है। अतः भारतीय ही यदि वेदों के महत्व को नहीं समझेंगे, नहीं जानेंगे, तो यह अत्यंत कष्टप्रद है और भारतीयों के लिए लज्जा का विषय भी है। प्राचीन काल में ऋषियों ने अत्यंत परिश्रम पूर्वक वेदों के प्रत्येक मंत्रों को पारायण करते हुए उनको कंठस्थ किया और कंठस्थ करते हुए वेदों के मंत्रों को जीवंत बनाए रखा है। वो परंपरा आज भी चली आ रही है, किंतु आज के परिप्रेक्ष्य में हमें अपनी इस अमूल्य धरोहर को बनाए रखने के लिए और अधिक सामव्यवहारिक होना पड़ेगा।
मीमांसा परिभाषाकार के शब्दों में वेदस्य अध्ययनम सर्वम गुरु अध्ययन पूर्वकम वेदाध्ययन सामान्यात अधुना अध्ययनम यथा। आज के आधुनिक शिक्षा के जितने भी विषय अध्ययन अध्यापन के लिए प्रचलित हैं, विद्यमान हैं, वे सभी विषय वेदों में उपलब्ध होते हैं तथा उनकी पद्धति आज के शिक्षा पद्धति की अपेक्षा अत्यंत सरल रही है। वैदिक पद्धति से शिक्षा प्राप्त करने में समय भी और धन का भी दोनों की ही बचत होती है। इसलिए वैदिक पद्धति, वैदिक शिक्षा का आज अत्यंत महत्व है। जब हम वेदों के महत्व की बात करते हैं तो यह सूर्य को दीपक दिखाने जैसा प्रयास है, क्योंकि वेद का महत्व तो स्वतः सिद्ध है। विश्व के संपूर्ण ज्ञान एवं ज्ञान विज्ञान की परंपरा वेदों में निहित है। स सर्वोभिहितो वेदे सर्वज्ञानमयो ही सह। सभी ज्ञान विज्ञान तथा विविध शास्त्रों के प्रकाशक वेद प्राचीन काल से अद्यावधि पर्यंत यथावत अक्षुण्ण बनी हुई है। इसी से वेद की महत्ता सिद्ध होती है। ऋषियों ने वेद को न केवल भारत के अपितु विश्व के सभी शास्त्रों का मूल कहा है। न वेद शास्त्राद अन्यत् किंचित शास्त्रम हि विद्यते निःसृतम सर्वशास्त्रम तो वेद शास्त्रात् सनातनम। वेद शास्त्रों का ही मूल नहीं है, अपितु जीवन दर्शन का भी मूल है। इसीलिए वेद ज्ञान विज्ञान शास्त्रों के मूल के साथ साथ भारतीय संस्कृति, सभ्यता, सदाचार, धर्म दर्शन, जीवन दर्शन, आचार विचार, रहन सहन तथा मानवीय सभ्यता का मूल कहा गया है। वेदों को भारतीय मनीषा ने अपौरुषेय स्वीकार किया है। इसी से वेद की सर्वोत्कृष्टता सिद्ध होती है, जो मानव जीवन के कल्याण के साधन के रूप में अनादिकाल से प्रतिष्ठित है, विद्यमान है। अपौरुषेयम वाक्यम वेदः। वेदों के अध्ययन के बिना वस्तुतः भारतीय जीवन दर्शन को, भारतीय संस्कृति सभ्यता को, भारतीय ज्ञान विज्ञान की परंपरा को, भारतीय ऋषियों की परंपरा को जानना, समझना अत्यंत कठिन है। इसीलिए महर्षि दयानंद ने वेदों को सभी सत्य विद्याओं का ग्रंथ कहा है। सत्य विद्याओं का ग्रंथ कहने का तात्पर्य है कि इस संसार में जो भी यथार्थ ज्ञान विद्यमान है या जो भी विद्या निहित हैं, उन सब का निर्णय, उन सभी का उत्पत्ति स्थान वेद ही हैं। वेद से ही सत्यासत्य का निर्णय विचार किया जा सकता है, क्योंकि वेद अपौरुषेय है। वेद किसी व्यक्ति या जाति विशेष की रचना नहीं है।
वेद तो सृष्टि के आदि परमेश्वर के द्वारा किया गया और अमूल्य रचना है जो मानव जीवन के लिए आवश्यक ज्ञान है। मनु ने वेदों को सभी धर्मों का मूल कहा है। वेदो अखिलो धर्म मूलम। वस्तुतः धर्म के स्वरूप का ज्ञान तथा धर्म के पालन के विधियों का ज्ञान वेदों से ही होता है। वेद के अतिरिक्त अन्य कोई साधन नहीं है जिनसे धर्म के स्वरूप या धर्म के पालन की विधियों का हमें ज्ञान प्राप्त हो सके। वेद के द्वारा वैदिक विज्ञान, राष्ट्र धर्म, समाज व्यवस्था, पारिवारिक जीवन, सत्य, प्रेम, अहिंसा, त्याग आदि के यथार्थ स्वरूप को हम जान सकते हैं। इसीलिए भारतीय मनीषा ने वेद को भारतीय संस्कृति का दर्पण कहा है। वेद एवं वेद का ज्ञान मानव जाति के लिए सर्वस्व है। वस्तुतः वेद से अतिरिक्त श्रेष्ठ न कोई शास्त्र है और न कोई दूसरा उपदेष्टा है। अतः वेद को अपौरुषेय मानने का वैदिक ऋषियों की जो अवधारणा है, वह जो प्रयोजन है, वस्तुतः यही रही। नास्ति वेदात परम शास्त्रम, यह स्मृति वाक्य इसमें प्रमाण है। वस्तुतः किसी भी वस्तु का महत्व तब होता है जब वह वस्तु उपादेय हो। कोई भी वस्तु जितना उपादेय होगा उसका उतना ही महत्व होता है। जैसे सर्व रोग निवारक औषधि सभी रोगों के निवारण में उपादेय है, इसलिए उस औषधि का सर्वाधिक महत्व है। वेद का अर्थ ज्ञान है तथा ज्ञान की उपादेयता सर्वत्र जीवन के प्रत्येक पहलू में है। अतः वेद सर्वत्र ही महत्वपूर्ण है। सर्वाधिक उपादेय होने के कारण वेद की महत्ता विद्यमान है। इसलिए मनु ने वेद को सर्वज्ञानमय कहा है। सर्वज्ञानमयो ही सह। वेद सभी प्रकार के ज्ञान, विज्ञान, विद्याओं का अक्षुण्ण निधि है। इसीलिए सभी शास्त्रों में वेद के गुणानुवाद किया गया है। मनु ने तो ईश्वर पर विश्वास नहीं करने वाले लोगों को भी नास्तिक न कह करके वेद को अप्रामाण्य मानने वाले लोगों को नास्तिक कहा है। नास्तिको वेद निंदक कहा। यद्यपि वेद के अनंतर स्मृति साहित्य में मनुस्मृति की सर्वाधिक प्रसिद्धि है एवं प्रामाणिकता भी है, अन्य स्मृतियों का परवर्तीकालीन होने के कारण उनमें कुछ सम्मिश्रण देखा जा सकता है, परंतु वेद के प्रामाण्य निर्धारण के संदर्भ में सभी स्मृतियों का मत एक समान ही परिलक्षित होता है, जिनमें महर्षि याज्ञवल्क्य ने स्पष्ट किया है कि चाहे यज्ञों के विषय में यज्ञ के स्वरूप एवं उसके विधियों का ज्ञान प्राप्त करना हो, चाहे तपश्चर्या के स्वरूप को जानना हो अथवा कर्मों के स्वरूप का ज्ञान करना हो अथवा मोक्ष या मोक्ष के साधन का ज्ञान करना हो, तो वेद के अतिरिक्त अन्य कोई दूसरा साधन, दूसरा उपाय नहीं हो सकता। यज्ञानाम तपसाम चैव शुभानाम चैव कर्मणाम वेद एव द्विजातीनाम निःश्रेयस्करः परः। इस प्रकार वेदों के महत्व को स्पष्ट करते हुए महर्षि अत्रि ने भी वेदों को विप्रों का चक्षु कह के संबोधित किया है। श्रुति स्मृतिश्च विप्राणाम नयने द्वे प्रकीर्तिते काणः स्याद एकहीनोपि द्वाभ्याम अंधा प्रकीर्तितः। बृहस्पति स्मृति में मुक्त कंठ से वेद का के महात्म्य का प्रतिपादन किया है। संपूर्ण वेद के अध्ययन करने वाले विद्वान लोक में धर्म का आचरण करते हुए विचरण करते हैं तथा स्वर्ग में अत्यंत गौरव को प्राप्त करते हैं और अंत में सभी प्रकार के दुखों से निवृत्त होकर के मोक्ष, परम मोक्ष को प्राप्त करते हैं। अधीत सर्व वेदान्वयी सद्यो दुखात प्रमुच्यते। हम कह सकते हैं कि वेद धर्म का भी साधन है और ब्रह्म के ज्ञान का भी, ब्रह्म प्राप्ति का भी साधन है। वेदों के महत्व का प्रतिपादन न केवल श्रुति स्मृति धर्मशास्त्र में है, अपितु दर्शन शास्त्रों में भी वेद के महत्व का गुणानुवाद किया गया है। वैशेषिक दर्शन के प्रवर्तक महर्षि कणाद वेद की प्रामाणिकता को स्पष्ट करते हुए तद्वद आमनायस्य प्रामाण्यम कह करके वेद को स्वतः प्रामाणिकता को सिद्ध किया है। वेद पर ब्रह्म परमेश्वर द्वारा रचित होने के कारण वेद की स्वतः प्रामाणिकता सिद्ध है। बुद्धि परवा वाक्य कृतिर्वेद इत्यादि सूत्र के द्वारा भी महर्षि बादरायण ने वेदों की रचना ईश्वर ने अत्यंत बुद्धिपूर्वक किया है, यह प्रतिपादन किया है, जिसमें निरर्थक विषयों का लेश मात्र भी समावेश नहीं किया गया है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वेद ईश्वरीय ज्ञान है और ईश्वरीय ज्ञान होने के कारण अत्यंत ही वेद का ज्ञान, वेद का अध्ययन महत्वपूर्ण है। इसी प्रकार निरीश्वरवादी सांख्य दर्शन भी वेदों के अस्तित्व और वेदों के प्रामाण्य को मुक्त कंठ से स्वीकार करते हैं तथा वेदों के वैशिष्ट्य का प्रतिपादन करते हुए महर्षि कपिल, जो साक्षात विष्णु के अवतार कहे जाते हैं, उन्होंने सांख्य शास्त्र का प्रणयन करते हुए सांख्य शास्त्र में उल्लेख किया है, न पौरुषेयत्वं तत्कर्तुः पुरुषस्य अभावात्। अर्थात वेद अपौरुषेय है, किसी पुरुष की रचना नहीं है, क्योंकि जीव अल्पज्ञ होता है और अल्प शक्ति होने के कारण निखिल वेद का ज्ञान, वेद के आकार की रचना वह नहीं कर सकता। अतः पुरुष की रचना के अभाव में वेद का अपौरुषेयत्व स्वतः सिद्ध है। पुनः निशक्त्यभिव्यक्ते है स्वतः प्रामाण्यम, इस सूत्र में भी महर्षि कपिल ने वेद के स्वतः प्रामाण्य को बहुत स्पष्ट रूप से उल्लेख किया है। योग दर्शनकार महर्षि पतंजलि ने स एव पूर्वेशामपि गुरु कालेन अनवच्छेदात इस सूत्र के द्वारा ईश्वर को गुरुओं का भी गुरु कहा है तथा ईश्वर को सभी ज्ञान का, ज्ञान की पराकाष्ठा कहकर संबोधित किया है। यत्र काष्ठा प्राप्ति ज्ञानस्य स ईश्वरः स सर्वेश्वरः। ईश्वर नित्य वेद ज्ञान का एकमात्र उपदेष्टा है और एकमात्र उपदेष्टा होने के कारण वह गुरुओं का भी गुरु है। वेदांत के सूत्रकार महर्षि बादरायण वेदांत के रचना में शास्त्र योनित्वात् सूत्र से साक्षात अक्षरशः वेद के वैशिष्ट्य को, वेद के महात्म्य को, वेद के स्वतः प्रामाण्य को प्रतिपादन किया है। शास्त्र योनित्वात् सूत्र के व्याख्या करते हुए आचार्य शंकर ने स्पष्ट किया है कि ब्रह्म ही वेदों का कारण है, अर्थात वेद ज्ञान साक्षात ईश्वर प्रदत्त है। आचार्य शंकर ने स्पष्ट किया है कि ऋग्वेद आदि शास्त्र जो अनेक विद्याओं से युक्त हैं, सूर्य आदि के समान सभी अर्थों के प्रकाशक हैं, इनका उपदेष्टा ब्रह्म के अतिरिक्त अन्य कोई नहीं हो सकता, क्योंकि वेद का ज्ञान अत्यंत व्यापक है। उस व्यापक ज्ञान का उपदेष्टा व्यापक ब्रह्म के अतिरिक्त अन्य कोई हो नहीं सकता। रामायण की रचनाकार महर्षि वाल्मीकि ने ऋषियों के मुख से वेद के महात्म्य का बखान किया है। या ही न सततम बुद्धिर वेद मंत्रानुसारिणी त्वत्कृते सा कृता वत्स वनवासानुसारिणी। इसी प्रकार वेद न केवल शास्त्रों का मूल है, आचार, विचार, कर्म, ज्ञान, उपासना आदि के मूल होने से भी मानव मात्र के कल्याण के लिए है, क्योंकि वेद साक्षात ईश्वर प्रदत्त ज्ञान है, जो अत्यंत करुणा करके मानव कल्याण के लिए इस धरातल पर उपदेश किया है। महाभारत में अनादि निधना नित्या वागुत्सृष्टा स्वयंभुवा आदौ वेदमयी दिव्या यतः सर्वा सर्वाः प्रवृत्तयः इत्यादि के द्वारा वेद की नित्यता, वेद की अनादिता को महाभारत में भी सिद्ध किया है। इसी प्रकार सांस्कृतिक दृष्टि से भी वेद का अत्यंत ही महत्व है। प्राचीन काल में मानव के कर्तव्यों का निर्धारण वेदों से ही होता था। यज्ञों का संपादन विधि, देव पूजन, निष्काम कर्म योग, निष्काम कर्म, ईश्वर की सर्वव्यापकता का ज्ञान ज्ञान कर्म का समन्वय, भौतिक विचारों में अनास्था, पूर्व जन्म में विश्वास आदि विषयों का ज्ञान वैदिक साहित्य से ही प्राप्त होता है। अतः सांस्कृतिक दृष्टि से भी वेद का अत्यंत महत्व है। न केवल सांस्कृतिक दृष्टि से, शास्त्रीय दृष्टि से भी वेद अत्यंत महत्वाधायक है। वेद सभी विद्याओं का स्रोत है। वेदों में ही सभी दार्शनिक सिद्धांत, राजनीति शास्त्र, मनोविज्ञान, समाज शास्त्र, वृष्टि विज्ञान, भूगर्भ शास्त्र, काम शास्त्र, विविध कलाएँ आदि अनेक शास्त्र के शास्त्रों के प्रतिपादक अनेक मंत्र वेद में वर्णित हैं। अतः शास्त्र की दृष्टि से भी वेद का अत्यंत महत्व है। आचार मीमांसा की दृष्टि से भी आत्मा वा अरे द्रष्टव्य, श्रोतव्य, मंतव्य, निधिध्यासितव्य वेदों का अत्यंत महत्व है। आचार का ज्ञान मानव के कर्तव्य बोध कराने के लिए शास्त्र का वेद की आवश्यकता है। वेद के अध्ययन के बिना मानव को अपने कर्तव्य का बोध नहीं हो सकता। साथ ही गुरु शिष्य के कर्तव्य कर्तव्य का विचार, चाहे माता पिता के आचरण अनाचरण के विचार, कर्तव्य कर्तव्य का बोध, पति पत्नी का कर्तव्य कर्तव्य आदि बोध, पिता पुत्र के कर्तव्य कर्तव्य आदि विचार का वेदों में विस्तृत विवेचन है।
वेद के अध्ययन के बिना हम दैनिक जीवन में भी, दैनिक आचार व्यवहार में भी हम कर्तव्यों का ज्ञान करने से वंचित रह सकते हैं। अतः सत्कर्म, परोपकार, अतिथि सत्कार आदि विषयों का ज्ञान के लिए वेदों का अध्ययन परम आवश्यक है, क्योंकि इन विषयों का ज्ञान वेदों से ही प्राप्त होते हैं। अतः आचार विषयक ज्ञान की दृष्टि से भी वेदों का महत्वपूर्ण स्थान है। प्राचीन सभ्यता तथा संस्कृति का विशद विवेचन वेदों में प्राप्त होता है। प्राचीन काल में व्यवसायों का विवरण, किस प्रकार का हमें व्यवसाय किस वर्णाश्रम के लिए उपयुक्त है, किन वर्णाश्रम के मनुष्यों को किस प्रकार का व्यवसाय करना चाहिए इत्यादि विवरण भी हमें वेद से ही प्राप्त होता है। अतः इस दृष्टि से भी वेदों का संप्रति काल में, आधुनिक युग में अत्यंत महत्व है। वेदों में आर्थिक दृष्टि से भी अनेक विषय प्रतिपादित हैं, इसलिए आर्थिक विषयों से संबंधित ज्ञान के लिए भी वेदों का अध्ययन बहुत आवश्यक है, क्योंकि आर्थिक विषयों का विचार वेदों से ही प्राप्त हो सकता है। चाहे अर्थ उपार्जन के साधन कृषि हो या अन्न आदि का आदान प्रदान हो, वाणिज्य आदि, मुद्रा आदि का आदान प्रदान हो, अनेक विषय वेदों में, संहिताओं में, ब्राह्मण ग्रंथों में अनेकत्र उल्लिखित हैं। व्यापार में सफलता के लिए वेदों में दो उपाय अत्यंत प्रसिद्ध बताए गए हैं, जिनके आचरण से हम आज भी व्यापार में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। वो हैं चरित्र की शुद्धि और श्रम के साथ दृढ़ निश्चय। यदि हमारा चरित्र उत्तम है, श्रम उत्तम है, दृढ़ निश्चय पूर्वक है, तो हम व्यापार में अवश्य ही सफल हो सकते हैं। अतः आर्थिक दृष्टि से भी वेदों का अध्ययन अध्यापन आज भी महत्वपूर्ण है। राजकाज व्यवस्था की दृष्टि से भी वेदों के अध्ययन की महत्ता विद्यमान है। वेदों में राज्यों के स्वरूप का विवेचन, राज्यों के उद्देश्य का विचार, राजा के कर्तव्य कर्तव्य का विचार, प्रजाओं के कर्तव्य कर्तव्य का विचार, राजा के निर्वाचन की विधि, सैन्य व्यवस्था का विवेचन, दंड विधान कैसे होना चाहिए, कर का निर्धारण किस प्रकार होना चाहिए इत्यादि अनेक प्रकार के राजकाज की व्यवस्था से संबंधित विषयों का वेदों में उपदेश विचार प्राप्त किया गया, प्राप्त होता है। अतः वेदों के अध्ययन से हम राजकाज के व्यवस्था से संबंधित विषयों का भी ज्ञान कर सकते हैं। अतः राजनैतिक दृष्टि से भी वेदों का अध्ययन अत्यंत महत्वपूर्ण है। साथ ही ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में भी वेद अत्यंत महत्वाधायी है। वेद के अत्यंत अध्ययन के बिना हम अपने ऐतिहासिक धरोहरों को, ऐतिहासिक वस्तुओं का के विषय में पूर्णतया ज्ञान प्राप्त नहीं कर सकते हैं। वेदों में, संहिताओं में विविध नदियों का नाम, ऐतिहासिक परिस्थितियों का जो उल्लेख है, वर्णन है, विविध जातियों के नाम, यज्ञ आदि के विषय में जो विचार मिलते हैं, उनका ज्ञान वेदों के अध्ययन के बिना संभव नहीं है। अतः ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में भी वेदों का महत्व है। भाषा विज्ञान की दृष्टि से हो, काव्य शास्त्र की दृष्टि से हो, चाहे साहित्यिक दृष्टि से हो, वेदों का सर्वत्र महत्व विद्यमान है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वेदों में मानव सभ्यता के प्रत्येक पक्ष को का विचार किया गया है। वेदों के अध्ययन के बिना मनुष्य वास्तव में मानवतापूर्ण जीवन नहीं जी सकता। इसलिए प्राचीन काल में ऋषियों, महर्षियों ने अत्यंत कठिन परिश्रम करके, अत्यंत निष्ठापूर्वक न केवल वेदों का अध्ययन, अध्यापन करते थे, अपितु वेदों में विहित आचार संहिता को, आचार मीमांसा को जीते थे और इसी अध्ययन अध्यापन आचार व्यवस्था के द्वारा वेदों को आज भी ऋषियों ने जीवित रखा है। आज की परिस्थितियाँ कुछ भिन्न हैं, आज के सामाजिक परिवेश भिन्न हैं, पारिवारिक परिस्थितियाँ कुछ भिन्न हैं। अतः आज आवश्यकता है कि वेदों के अध्ययन अध्यापन को पुनः प्रतिष्ठित करने व इनको जीवंत रखने के लिए प्रयास किए जाएं। यद्यपि आज भी भारत के ही नहीं, विश्व के अनेक शिक्षण संस्थाओं में, गुरुकुलों में वेदों का अध्ययन अध्यापन प्रचलित है, किया जा रहा है। तथापि वेदों का अध्ययन अध्यापन जिस मात्रा में, जिस व्यापकता के साथ होनी चाहिए, वस्तुतः वह नहीं देखे जाते हैं। इसीलिए वेदों का अध्ययन अध्यापन वस्तुतः जो आज भारत भूमि में विद्यमान है वह अपर्याप्त है। वेद केवल कर्मकांड का विषय नहीं है, आज हमारे राजनेता, वणिक, सैन्य अधिकारी तथा अनेक क्षेत्र आज भी वेदों में प्रतिपादित विषय हैं, ज्ञान विज्ञान हैं, उनसे आज भी वंचित हैं। उनके लिए भी वेदों में निहित इस ज्ञान विज्ञान की निधि को व्यापक करना आवश्यक है, जिसके वेदों के विषयों के ज्ञान न होने के कारण आज अनेकानेक समस्याएं, अनेकानेक विषम परिस्थिति उत्पन्न हो रही हैं, जिनका समाधान करना वेदों के अध्येताओं का, वेदों के विद्यार्थियों का परम नैतिक कर्तव्य है। इस प्रकार हम कह सकते हैं आज विश्व संस्कृति को, विश्व मानवता को वेद के अध्ययन, अध्यापन, उनके विषयों के ज्ञान विज्ञान की आवश्यकता है। इसी दृष्टि से वेदों की अध्ययन अध्यापन होनी चाहिए। इन्हीं बातों के साथ आप सभी को नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।